नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का। दोस्तों आप सभी लोगों का Bihar SI PT का प्रैक्टिस सेट डेली बेस पे चलाया जा रहा है। जैसा कि आपको पता ही होगा कि आपको हर एक प्रैक्टिस सेट में आपको 75 क्वेश्चन देखने को मिल रहा है। करंट अफेयर का भी सीरीज आपका डेली बेस पे चलाया जा रहा है, जिसमें आपको 20 क्वेश्चन देखने को मिल रहा है। ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस कीजिए। अब आप सभी लोग का थोड़ा बहुत जो कोरोना पॉजिटिव वाला यानी कोविड नाइन्टीन का जो माहौल है थोड़ा बहुत शांत हो रहा है। कभी भी एग्जाम डेट आपका यहाँ पे आने का संभावना है। जितना आप रिवीजन करेंगे, जितना आपका भूला हुआ है, जो आपका डाउट है वो क्लियर करते चलेंगे तो कहीं ना कहीं आपका जो बेस है वो क्लियर हो पाएगा। प्लस आप अच्छा खासा क्वेश्चन कर पाएंगे, ठीक है। प्लस आपका यहाँ पे जो मेरिट का मेरिट लिस्ट में नाम आने का संभावना है वो बेहतर हो पाएगा, क्योंकि यहाँ पे आप सभी को याद होना चाहिए कि करंट अफेयर बहुत ही ज़्यादा आपका यहाँ पे इंपॉर्टेंट हो जाता है। करंट अफेयर को ध्यान में रख के चलना है। करंट अफेयर को कम से कम छः से बारह महीने का कंप्लीट करके चलना है। जितना आपका एग्जाम डिले होता है उसको भी लेकर के चलना है, क्योंकि एग्जाम से पहले बारह मंथ का तो कंप्लीट होना ही चाहिए और छः मंथ का आपका पूरा जुबान पे होना चाहिए करंट अफेयर। आज आप सभी लोग का सिर्फ आंसर बचाया बताया जाएगा, डिटेल नहीं होगा, क्योंकि आज आप सभी लोग को समय दिया जाएगा तीन सेकंड का आंसर करने के लिए। तो आंसर करिएगा और अपना स्कोर बताइएगा कि इन 75 क्वेश्चन में से आपने कितना क्वेश्चन सही किया है। चलिए शुरू करते हैं। आज का पहला प्रश्न क्या है देखते हैं। कहता है संगम काल के प्रसिद्ध बंदरगाह पुहार को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तीन सेकंड का समय दिया जाएगा। तो अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो ये आपका हो जाएगा कावेरी पत्तनम, यानी देखा जाए तो आपका यहाँ पे ए उत्तर हो जाएगा सभी लोगों का। अगला है कि नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल एक डैश है, यानी क्या है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा फास्ट ट्रैक कोर्ट हो जाएगा। आंसर आपका यहाँ पे ए हो जाएगा, क्वेश्चन नंबर टू का आंसर। अगला प्रश्न देख लेते हैं कि महाराष्ट्र में गोवर्धन पारिस्थितिकी गांव की स्थापना किस संगठन ने की है? बताइए कौन से संगठन ने किया है? तो आपका इस्कॉन हो जाएगा। आंसर आपका यहाँ पे क्वेश्चन नंबर थ्री का डी हो जाएगा। अच्छे से आप आंसर कर पा रहे होंगे। चलिए आगे देखते हैं। कहता है कि वह महोत्सव जिसका अर्थ है पेड़ों का त्यौहार, भारत में जुलाई महीने जुलाई महीने में या फिर जुलाई महीने के डैश में मनाया जाता है, यानी किस कब मनाया जाता है, कौन से सप्ताह में मनाया जाता है? जुलाई महीने में।
तो देखा, देखा जाए जो पेड़ों का त्यौहार है भारत में जुलाई महीने में, ये कौन से सप्ताह में मनाया जाता है? तो ये आपका पहले ही सप्ताह में मनाया जाता है, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। अगला है कि जहांगीर किस कला से अत्यधिक प्रभावित था? ये इंपॉर्टेंट है, सभी को पता होना चाहिए कि जहांगीर जो था वो कौन से कला से बहुत ही ज़्यादा प्रभावित था। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, चित्रकला से आपका यहाँ पे हो जाएगा। अगला है कि मनसबदारों का वर्गीकरण का आधार क्या था, किस आधार पर था वो? तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का उत्तर देखा जाए तो आपका यहाँ पे उत्तर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी हो जाएगा, सवार तथा जात के पारस्परिक संबंध के आधार पर। आंसर आपका यहाँ पे सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बैडमिंटन के खेल में हार जीत का फैसला निर्धारित किया जाता है किस पर, यानी किस आधार पर निर्धारित किया जाता है हार जीत? चलिए करिए आंसर इसका, क्या होगा इसका आंसर? तो देखिए इसका आंसर जो होगा ऑप्शन सी हो जाएगा, अंकों के स्कोर के आधार पर यहाँ पे हार जीत निर्धारित की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आइस हॉकी, यानी जो आइस हॉकी है में कितने खिलाड़ी एक टीम में भाग लेते हैं? तो देखा जाए तो छह खिलाड़ी भाग लेते हैं, आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, कहता है गोलकनाथ बनाम पंजाब राज्यवाद में सर्वोच्च न्यायालय ने निर्णय दिया था, क्या क्या निर्णय दिया था? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, संसद मौलिक अधिकारों को कदापि संशोधित नहीं कर सकती है। चलिए आगे देखते हैं, अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर टेन, कहता है पंचायत सेवक की नियुक्ति का अधिकार है। तो इसका आंसर क्या होगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, राज्य सरकार की हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि निर्वाचन आयोग एक क्या है, यानी कौन सी संस्था है या फिर परिषद है, निकाय है? तो देखा जाए तो आपका संवैधानिक निकाय है, आंसर आपका यहाँ पे बी उत्तर हो जाएगा। शून्यकाल का समय कहाँ जाता है, कब से कब तक? तो देखिए शून्यकाल का जो समय होता है वो आपका 12 बजे से 1 बजे तक होता है, आप इसको याद रखिएगा, कई बार एग्जाम में पूछा भी जाता है। संविधान के अनुच्छेद एक में वर्णित है क्या? तो देखा जाए तो आपका हो जाएगा राज्यों का संघ हो जाएगा, डी उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन उस समय लागू किया जाता है जब, जब यानी डी उत्तर हो जाएगा, राज्यपाल इस आशय की रिपोर्ट देता है कि संबंधित राज्य का शासन संविधान के अनुसार नहीं चलाया जा रहा है। राष्ट्रपति को यह समाधान हो जाता है कि उस राज्य का शासन संविधान के अनुसार नहीं चलाया जा सकता। संवैधानिक तंत्र विफल हो जाने पर, यानी देखा जाए तो आपका यहाँ पे उत्तर डी हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि इस समय बिहार में कुल कितने प्रमंडल एवं जिले हैं? तो इस समय पूछा गया है प्रमंडल एवं जिले, तो आपका यहाँ पे उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी 9 एवं 38। बिहार में राज्य योजना का प्रारूप तो कौन तैयार करता है? जो प्रारूप है वो कौन तैयार करता है बिहार में? तो देखिए इसका उत्तर हो जाएगा राज्य नियोजन परिषद हो जाएगा, डी उत्तर आपका यहाँ पे हो जाएगा। आजाद दस्ता का गठन किस उद्देश्य से हुआ है? आजाद दस्ता, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, सरकार विरोधी तोड़फोड़ के लिए किया गया था। ए आपका यहाँ पे उत्तर हो जाएगा। विषुवतीय प्रदेश में किस प्रकार की वर्षा हुई, अरे सॉरी, प्रकाश की वर्षा हुआ करती है? तो सही आंसर आपका वाहिन, वाहनिक हो जाएगा। क्या हो जाएगा? बी उत्तर हो जाएगा। अगला है कि ऋतु परिवर्तन, ऋतु परिवर्तन निम्नलिखित में से किस कारण होती है? तो ऋतु परिवर्तन के बारे में पूछा गया है, तो आंसर आपका ए हो जाएगा, पृथ्वी की धुरी झुकी हुई है, इस कारण से यहाँ पे ऋतु परिवर्तन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि डॉगर बैंक कहाँ पर स्थित है? डागर बैंक, तो डागर बैंक देखा जाए तो अटलांटिक महासागर में हो जाएगा, ए आपका यहाँ पे उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय चित्रकला के सर्वो सर्वोत्कृष्ट नमूने हमें प्राप्त होते हैं, तो सही आंसर आपका यहाँ पे हो जाएगा अजंता एलोरा की गुफाओं से, यानी देखा जाए तो डी उत्तर हो जाएगा। सर्वाधिक मतदाताओं वाला देश आपका कौन सा है? सर्वाधिक, तो सभी को पता होगा सर्वाधिक मतदाता यानी वोट बैंक देखा जाए तो आपका भारत हो जाएगा, ये उत्तर आपका यहाँ पे हो जाता है। तिरुपति मंदिर किस राज्य में स्थित है? बताइएगा। तिरुपति मंदिर जो है वो किस राज्य में स्थित है? तो आपका यहाँ पे उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी आंध्र प्रदेश आपका यहाँ पे उत्तर हो जाएगा। रजत क्रांति का संबंध किससे है? रजत क्रांति का संबंध देखा जाए तो अंडे से संबंधित है, आंसर आपका बी हो जाएगा। अग्नि सेकंड की जो मारक क्षमता है वो कितना किलोमीटर है?
तो ये देखा जाए तो 2000 किलोमीटर हो जाएगा, आंसर आपका बी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 26 कहता है कि किसी व्यक्ति के वास्तविक जीवन स्तर का आकलन किया जा सकता है किसके द्वारा? तो ये देखा जाए तो किसके द्वारा आकलन किया जा सकता है? तो प्रति व्यक्ति आय के द्वारा किया जा सकता है। आंसर आपका यहाँ पे सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने संविधान का हृदय और आत्मा किसे कहा था? तो ये किसे कहा था? तो संवैधानिक उपचारों का अधिकार को कहा था। आंसर आपका यहाँ पे सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 28 क्या कहता है? कहता है कौन सा स्थानीय सरकार का मामला नहीं है? तो सही आंसर आपका सी हो जाएगा, कानून और व्यवस्था, यानी देखा जाए तो राइट आंसर आपका सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 29 कहता है कि भारत में एकल नागरिकता की अवधारणा अपनाई गई है, बताइए। तो ये जो अपनाया गया है इंग्लैंड में, यानी उत्तर आपका यहाँ पे ए हो जाएगा। अगला है कि फाहियान किसके शासनकाल के दौरान भारत आया था? तो जो फाहियान भारत आया था वो चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में आया था। ए उत्तर आपका यहाँ पे हो जाएगा सभी लोगों का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कहता है कि सोलह सौ इक्यावन में मुगलों द्वारा बंगाल में किस स्थान पर ईस्ट इंडिया कंपनी को व्यापार करने और फैक्ट्री बनाने की अनुमति दी गई थी? तो सही आंसर आपका 31 का हो जाएगा ऑप्शन बी, कासिम बाजार आपका यहाँ पे उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि किस सिख गुरु ने स्वयं को सच्चा बादशाह कहा था? ये इंपॉर्टेंट है, तो बताइए इसका सही आंसर आप क्या करेंगे? तो गुरु गोविंद सिंह हो जाएगा, ए आपका यहाँ पे उत्तर हो जाएगा, नोट करिएगा। अगला प्रश्न है कि महात्मा गांधी द्वारा सविनय अवज्ञा आंदोलन किस वर्ष शुरू किया गया था? तो ये जो शुरू किया गया था 1930 में शुरू किया गया था सविनय अवज्ञा आंदोलन। ये थोड़ा सा डाउट लग रहा है मेरे को, इसको अभी डाउट में रखते हैं, ठीक है। 1930 में तो गांधी इरविन 31 में हुआ था, 1930 में आपका नमक हुआ था, नमक सत्याग्रह जो हुआ था। चलिए इसको देखते हैं। अगला प्रश्न है कि इंकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया था? बताइए, इंकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया था? तो सभी को पता ही होगा, आपका भगत सिंह हो जाएगा, आंसर आपका यहाँ पे सी हो जाएगा। अगला है क्वेश्चन नंबर 35 कहता है कि डाटा के प्रेषण की गति को मापने के लिए सामान्यतः प्रयुक्त एकक है क्या?
जो प्रयुक्त एकक है वो बीट प्रति सेकंड हो जाएगा। आंसर आपका यहाँ पे सी उत्तर हो जाएगा सभी लोगों का। चलिए आगे देखते हैं। अगला है कि ईवीएम मशीन का प्रयोग सबसे पहले कहाँ पर हुआ था? ईवीएम, तो देखिए ईवीएम का जो सबसे पहले प्रयोग किया गया था वो केरल राज्य में किया गया था। आंसर आपका बी हो जाएगा। ईवीएम का फुल फॉर्म आप सभी लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि ईवीएम का फुल फॉर्म क्या होता है। एकदम सिंपल है, सभी को पता ही होगा। भारत में प्रोजेक्ट टाइगर कब लॉन्च किया गया था? तो प्रोजेक्ट टाइगर पूछा गया है तो 1 अप्रैल 1973 में लॉन्च किया गया था। आंसर आपका बी उत्तर हो जाएगा। पारो हवाई अड्डा कहाँ पर स्थित है? चलिए बताइए इसका आंसर क्या होगा। पारो हवाई अड्डा, तो देखिए पारो हवाई अड्डा के बारे में याद रखिएगा, भूटान आपका यहाँ पे उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना के तहत जोखिम कवरेज कितना है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा 2 लाख रुपया। ए उत्तर आपका यहाँ पे हो जाएगा। किस भारतीय क्रिकेट खिलाड़ी को वर्ष 2000 से 2020 के लिए लॉरियस का सर्वश्रेष्ठ खेल लम्हे पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो राइट आंसर आपका देखा जाए तो आपका सचिन तेंदुलकर हो जाएगा। आंसर आपका यहाँ पे सी उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय वस्त्र उद्योगों में इनमें से किसका प्रचुर मात्रा में इस्तेमाल किया जाता है? तो इसका सही उत्तर क्या होगा बताइए। इसका उत्तर आपका यहाँ पे सूत हो जाएगा, यानी सूती मान के चलिए, ए उत्तर आपका यहाँ पे हो जाएगा। भारत की सर्वोच्च चोटी कौन सी है? सभी को पता होगा कि भारत की जो सर्वोच्च चोटी है वो के टू गॉडविन ऑस्टिन हो जाएगा। आंसर आपका यहाँ पे ए उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सुंदरवन का विश्व प्रसिद्ध डेल्टा किन नदियों से संबंधित है? करेक्ट आंसर देखा जाए 43 का तो आपका यहाँ पे गंगा ब्रह्मपुत्रा हो जाएगा। ए आपका राइट आंसर हो जाएगा सभी लोगों का। गंगोत्री से बंगाल की खाड़ी तक यात्रा में गंगा नदी निम्न में से किस स्थान को नहीं छूती है? तो कौन से स्थान को नहीं छूती है? तो 44 का आपका लखनऊ हो जाएगा। ए उत्तर आपका यहाँ पे हो जाएगा। अगला प्रश्न है, कहता है कि निम्न में से कौन सी नदी बंगाल की खाड़ी में नहीं गिरती है? कौन सी नदी है जो बंगाल की खाड़ी में नहीं गिरती है? तो देखिए इसका सही आंसर 45 का हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी ताप्ती आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला है कि बाल्कन राष्ट्र कहाँ पर स्थित है?
बाल्कन राष्ट्र कहाँ पर स्थित है? तो 46 का उत्तर देखा जाए तो आपका यहाँ पे यूरोप के दक्षिण पूर्वी भाग हो जाएगा। ए आपका यहाँ पे उत्तर हो जाएगा सभी लोगों का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 47 कहता है कहता है कि निम्नलिखित में से कौन सा देश गेहूं तथा चावल दोनों का संसार का सबसे बड़ा उत्पादक देश है? 47 का आंसर करके बताइए। तो देखिए 47 का आंसर आपका यहाँ पे चीन हो जाएगा। चीन राइट आंसर आपका यहाँ पे हो जाएगा। निम्नलिखित शासकों में कौन सा शासक अपनी बुद्धिमत्ता एवं पागलपन के लिए प्रसिद्ध था? तो ये आपका हो जाएगा मोहम्मद बिन तुगलक हो जाएगा, आंसर आपका सी उत्तर हो जाएगा। सिकंदर के हमले के समय उत्तर भारत पर निम्नलिखित राजवंशों में से किस एक का शासन नहीं या फिर शासन था? यहाँ पर पूछा है किस एक का शासन था, तो देखा जाए तो आपका नंदवंश हो जाएगा, ए आपका यहाँ पे उत्तर हो जाएगा, इसको आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस वर्ण में आर्य काल के समाज विभाजित नहीं था? तो राइट आंसर आपका 50 का सभी हो जाएगा यहाँ पे, ब्राह्मण, शूद्र, क्षत्रिय आपका यहाँ पे, यहाँ पे सभा लिखा है, माफ़ कीजिएगा मेरे को लगा कि थोड़ा सा मिसप्रिंट हुआ है, लेकिन यहाँ पे सभा लिखा है। चलिए आगे देखते हैं। अगला है कि वह भारतीय वैज्ञानिक जिसका नाम एक विशिष्ट मूल कण के साथ जुड़ा है, तो इसका उत्तर हो जाएगा option B Bose. Next question है कि जल एक यौगिक है, ऐसा क्यों? ऐसा किस लिए कहा जाता है कि जल एक यौगिक है? ऐसा इसलिए कहा जाता है कि इसमें रासायनिक बंधों से जुड़े हुए दो भिन्न तत्व होते हैं। आंसर आपका यहाँ पे बी उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा तत्व ऑक्सीजन में जलाए जाने पर अम्लीय ऑक्साइड बनाता है? चलिए बताइए इसका आंसर क्या होगा। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी फास्फोरस आपका यहाँ पे उत्तर हो जाएगा, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि माचिस की तीलियों के अग्रभाग को बनाने के लिए प्रयुक्त मिश्रण में होता है, तो प्रयुक्त मिश्रण में होता है आपका क्या? तो लाल फास्फोरस हो जाएगा, ए उत्तर आपका यहाँ पे हो जाएगा। करंट अफेयर के आपका सीरीज आने वाला है तो उसको भी आप जरूर देखिएगा पूरा वीडियो। निम्नलिखित में से कौन सा रोग विषाणु सॉरी जीवाणु द्वारा फैलाता है, यानी बैक्टीरिया द्वारा फैलाया जाता है। ये जीवाणु बैक्टीरिया विषाणु आपका वायरस होता है। इस प्रकार से जीवाणु पूछा गया है तो इसका आंसर आपका हो जाएगा हैजा। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। अगला है कि ध्वनि उत्पन्न करने के लिए यह आवश्यक है कि क्या?
तो ध्वनि उत्पन्न करने के लिए देखा जाए तो आपका हो जाएगा स्रोत किसी भी प्रकार के कंपन कर सकता है, यानी देखा जाए तो छप्पन का उत्तर आपका सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अपने जीवन चक्र की किस अवस्था में रेशम कीट व्यापारिक उपयोगिता के रेशम का श्रवण करता है? क्या होगा इसका आंसर? इसका आंसर हो जाएगा संतावन का ऑप्शन बी हो जाएगा प्यूपा। प्यूपा आपका यहाँ पे उत्तर हो जाएगा, नोट करिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वास्तविक प्रतिबिंब किसके द्वारा बनते हैं? वास्तविक प्रतिबिंब जो है ये देखा जाए अंठावन का उत्तर तो आपका उत्तर बी हो जाएगा, उत्तल लेंस और एक अवतल दर्पण हो जाएगा, यानी बी उत्तर आपका यहाँ पे हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर उनसठ कहता है कि पाँच एम्पियर के फ्यूज के साथ 220 वाट की सप्लाई लाइन पर 100 वाट, यानी ये वोल्ट लिखा है, 220 वोल्ट की सप्लाई लाइन पर 100 वाट के कितने बल्ब सुरक्षा के साथ प्रयुक्त किए जा सकते हैं? देखा जाए तो इसका सही आंसर आपका सी हो जाएगा ग्यारह। अगला है कि निम्नलिखित उर्वरकों में से किसमें नाइट्रोजन का सर्वाधिक प्रतिशत विद्यमान रहता है? तो इसका सही आंसर आपका यूरिया हो जाएगा, आंसर आपका डी हो जाएगा। यदि 8 ग्राम हाइड्रोजन और 8 ग्राम ऑक्सीजन के मिश्रण को प्रज्वल, प्रज्वलन किया जाए तो उत्पन्न हुए जल का द्रव्यमान होगा, ग्राम में पूछा गया है कितना ग्राम होगा, तो देखा जाए तो आपका यहाँ पे 9 ग्राम हो जाएगा, आंसर आपका बी हो जाएगा, आपका यहाँ पे 9 ग्राम आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कहता है कि पोर्टलैंड सीमेंट के प्रमुख घटक हैं, बताइए। पोर्टलैंड सीमेंट के प्रमुख घटक आपका हो जाएगा ऑप्शन ए चूना, सिलिका और एलुमिना हो जाएगा, यानी उत्तर आपका यहाँ पे ए उत्तर हो जाएगा। ग्लूकोमा सने सने निम्नलिखित का कारण बनता है, है या फिर निम्नलिखित कारण बनता है, किससे बनता है निम्नलिखित कारण इसका? तो देखिए इसका सही आंसर आपका तिरसठ का हो जाएगा ऑप्शन ए अंधापन, ए उत्तर हो जाएगा। देखिए सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के, यानी सिलेबस के हिसाब से देखा जाए तो सभी सटीक क्वेश्चन आपके लिए बन जाता है। इसको आप अच्छे से जितना रिवीजन कर सकते हैं उतना रिवीजन करिएगा। निम्नलिखित में से कौन सा प्रोटीन संश्लेषण में सहायक होता है?
तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी राइबोसोम्स आपका यहाँ पे, या फिर राइजो राइबोसोम्स हो जाएगा। मानव अंग में विटामिन डैश नहीं करता है, या फिर कौन सा विटामिन मानव अंग में नहीं करता है? तो देखा जाए तो आपका यहाँ पे उत्तर हो जाएगा कार्य शक्ति की आपूर्ति नहीं करता है, डी उत्तर आपका यहाँ पे हो जाएगा। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर आगे देख लेते हैं, कहता है व्यक्ति का भार उस लिफ्ट में बढ़ा हुआ प्रतीत होता है जब। देखिए जब व्यक्ति का भार कब मतलब देखा जाए तो बढ़ा हुआ प्रतीत होता है, तो ये जब ऊपर की ओर त्वरित होते समय, यानी जब मान के चलिए ये आपका लिफ्ट है, इसमें व्यक्ति बैठा है, जब ये ऊपर जाता है तो इसका भार अगर 50 किलो है तो दुगना भी हो सकता है या फिर तीन गुना भी हो सकता है। ये बहुत जल्दी से ऊपर खींचता है, अगर यही बहुत जल्दी से अगर डोरी इसका टूट जाए तो जैसा लगता है कि इसका भार शून्य के प्रतीत होता है, इस प्रकार से इसका होता है। नाइट्रोजन यौगिकरण के लिए जिम्मेदार बैक्टीरिया निम्नलिखित में से, यानी निम्नलिखित की जड़ में पाया जाता है, यानी कौन से पौधे के जड़ में पाया जाता है? तो आंसर इसका आप, आपका सी हो जाएगा, सिम्बी पौधे हो जाएगा। पृथ्वी एवं उसका वह वातावरण जहां जीव रहते हैं कहलाता है क्या? तो इसका आपका बायोस्फीयर हो जाएगा, आंसर आपका बी उत्तर हो जाएगा। वाष्पोत्सर्जन की माप कौन करता है? इसका सही आंसर आपका पोटोमीटर हो जाएगा, आंसर आपका यहाँ पे बी उत्तर हो जाएगा। सहजीविता दिखाई पड़ती है किसमें? तो सहजीविता पूछा गया है तो लाइकेन में दिखाई पड़ती है, ए उत्तर आपका यहाँ पे हो जाएगा। एरोबिक श्वसन के दौरान अंदर लिए हुए वायु में O2 की प्रतिशत पूछा गया है, तो O2 की प्रतिशत देखा जाए तो 21% आपका यहाँ पे हो जाएगा, आंसर आपका बी उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर बहत्तर, कहता है कि बैक्टीरिया शब्द दिया गया था किसके द्वारा? तो बैक्टीरिया देखा जाए तो अहने बर्ग के द्वारा दिया गया था। 72 का आंसर आपका सी उत्तर हो जाएगा। हाल ही में कौन सी बॉलीवुड फिल्म ने तेरह अवार्ड अपने नाम किया है? तो ये पुराना करंट अफेयर है, तो तभी भी याद रखिएगा गली बॉय आपका पूछा जा सकता है। दुनिया के सबसे बड़े आ, दुनिया के सबसे बड़े वार्षिक खाद्य और पेय व्यापार प्रदर्शित गुल्फफ्रूट 2020 किस शहर में आयोजित की गई है? तो इसका आंसर आपका ऑप्शन डी हो जाएगा, ऑप्शन डी यानी दुबई। मैक नंबर प्रयुक्त होता है किसके? तो देखा जाए तो 75 का आंसर आपका एयरक्राफ्ट हेतु प्रयुक्त होता है, आंसर आपका बी हो जाएगा। तो फ्रेंड्स आप सभी लोगों का यहाँ पे 75 क्वेश्चन समाप्त हो गया है। वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और अपना स्कोर ज़रूर बताइएगा कि आपने कितना स्कोर किया है। तो चलिए मिलते हैं एक नई वीडियो में।